सर्दियां सुरू होते ही घर में पराठो का सीजन आ जाता है तरह तरह के पराठे बनने सुरू हो जाते हैं कभी मोली का कभी मेथी का कभी मटर का कभी आलू का कभी गोबी का तरह तरह के पराठे बनने सुरू हो जाते हैं तो उसी सिलसले में मैं भी आज एक नया पराठा मेरे कीचन रिखास फ्रेश फ्लिवर में आपका स्वागत है तो चलिए आज की रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं तो पराठा की साथ खाने के लिए सबसे पहले हम एक चटनी तयार कर लेंगे जिसके लिए मैंने चाट टमाटर एक लहसुन दो हरी मिर्च और एक प्याज ल लगता है जब हम इसको ऐसे आग में भून कर बनाते हैं तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है और यह जैसे जैसे भूनता जाएगा हम वैसे वैसे पलटते जाएंगे और इसको अलग करते जाएंगे और इन सब को भूनते समय हम आज को बहुत ज्यादा तेज नहीं र हमारा भुन गया है तो हमने इसको निकाल लिया है हरी मिर्ची भुन गई है तो हरी मिर्ची को भी अब निकाल देते हैं अब टमाटर और प्याज को दोनों तरफ से यानि चारों तरफ से उलड़ते पलड़ते हुए हम पका लेंगे और निकाल लेंगे ये देखिए टमाटर पक कर रेडी हो गया है तो अब इस समय हम इसको निकाल लेंगे प्याज भी पक गया है अब सारे पक गये हैं अब हम निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे जब यह ठंडा हो जाएगा तो उपर से हम इसके जो काले काले छिलके हो गये हैं उन सारे छिलकों को हमें निक सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी लगता है तो यह देखी हमने सारा छिलका को यहां पर निकाल दिया है अब एक चौपर ले लेंगे अब सारी चीजों को उसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसमें थोड़ा इसको चलाकर हम ग्राइंड कर लेंगे और अगर आपके पास च प्रश भी आप कर सकते हैं मैं यहां पर चौपर में डालकर रफली चौप कर रही हूं इसको रफली चौप करेंगे अभी और यह देखे रफली चौप हो गया है तो अब इसको और भी टेस्टी बराने के लिए मैं यहां पर डाल दे रही हूं थोड़ा सा हरा धनिया इसके साथ ही डाल देंगे आधा नीबू का रस वन फोर्थ टीस्पून नमक और वन फोर्थ टीस्पून काला नमक भी डाल देंगे और इसके साथ ही डाल देंगे एक बड़ा चमच सरसो का तेल इससे स्वाध बहुत ही अच्छा आता है आप एक बार जरू ट्राइ करना चटनी में सरसो का तेल डाल कर बहुत ही मस्त लगता है अब इन सब को डाल कर एक बार फिर से हम इसको ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से और ये देखे ग्राइंड हो गया है और ये चटनी भी बनकर रेडी हो गया है तो चटनी बनकर रेडी हो गया है अब हम इसको साइड में रख देत है जिसको अच्छे से दोकर हमने ग्रेट कर लिया है और उसके साथ ही ले ले जाएंगे डियाधु कanka मेथी जिसको दोकर अच्छे-से हमने बारि काट लिया था हरा धनिया भी डाल देते हैं एक छोटा चम्छ चिलिफ्लेक्स एक छोटा चम्छ अजवाइन जिसको हाथों से क्रश करके डालेंगे तो स्वाद अच्छा आएगा आधा छोटा चमच जीरा एक बड़ा चमच ग्रेटेड अद्रक एक बड़ा चमच ग्रेटेड लहसुन एक छोटा चमच चाट मसाला नमक स्वात के अनुसार और एक बड़ा चमच हम तेल डाल देंगे और इन सब को हमें सबसे पहले मिला लेना है सारे चीजों को हम अच्छे से मेक्स करेंगे क्योंकि मूली पानी चोड़ता है और हमने अभी इसमें नमक भी मिलाया है इसलिए हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और यहां पर हमने ले लिया है दो कप आटा अब आटा को हम इहां पर एक बार में नहीं डालेंगे डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे क्योंकि इसमें हमें पानी नहीं डालना है बीना पानी का ही ये आटा लगाना है अगर हम इसमें पानी डालेंगे तो मूली का पानी तो छोड़ता ही है उसके साथ साथ ये एक्स्ट्रा पानी हो जाएगा और आटा इसमें जादा लग जाएगा दो कप की जगा तीन से चार कप भी आटा लग सकता है और ये जो पराठा है उतना टेस्टी भी नहीं बनेगा क्योंकि इसमें आटा की मात्रा जादा हो जाएगी तो बिना पानी का हमें थोड़ा थोड़ा करके ये देखिए आटा हमने लगा लिया है अब अभी भी थोड़ा सा गीला लग रहा था तो हमने एक चमच आटा और मिला लिया है वैसे अगर आपको जरूरत पड़े तभी आप मिलाए और अगर जरूरत ना हो तो आठा ना मिलाएं ये दिखिए ये आठा बनकर रेडी हो गया है हमारा आठा बिल्कुल तयार है तो चलिए अब इसके पराठे बनाते हैं तो गोल-गोल इसके एक पेड़े बना लेंगे बहुत बड़ा नहीं और बहुत छोटा भी नहीं अब इस सर्दियों में खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो एक बार आप जरूर ट्राइ किजिए अब यह गोल गोल नहीं हो पाता है क्योंकि इसमें मूली के लच्छे आ जाते हैं साइट साइट से तो हम सैट से थोड़ा-थोड़ा मिला लेंगे अपने हातों से और इसको गरम तो हमने दूसरी तरह पलट दिया और इसमें घी लगा दिया है एक चम्मच एक चम्मच उपर से घी लगाके दूसरी साइट से भी पलट देंगे और दूसरी साइट से भी घी लगाकर दोनों तरफ से अच्छे से हम सेक लेंगे और सेकते समय हम आज को मिडियम ही रखेंग आप अगर चाहें तो घीग की जगह आप तेल का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो यह देखिए दोस्तो पराथा सिक्कर रेडी है, सर्फ करने के लिए ऐसे ही सारे पराथे हम सेक्कर रेडी कर लेंगे और सर्फ करेंगे गरमा गरम, तो ये हमारे सारे पराठे तो रेडी हो गए हैं आप कब बना रहे हैं बना कर मुझे कमेंट करके बताईए कि आपको मेरा ये पराठा कैसा लगा सरदियों में इस पराठे को बना कर खाएंगे न तो एकी पराठे में दो-दो चीजों का मज़ा मिलेगा एक तो मूली का और दूसरा मेथी का ये दीखिए कितना सॉफ्ट पराठा बनकर रेडी हुआ है अब मैं तो इसको इंज्वाइ करने जा रही हूँ आप भी बनाईए बनाकर मुझे कमेंट करके बताईए कि कैसा लगा और फिर मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई टेक क्यार